नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
सूरत की सेशन कोर्ट से राहत न मिलने के बाद कांग्रेस नेता राहुल गांधी की पुनर्विचार याचिका पर गुजरात हाई कोर्ट में सुनवाई शुरू हो गई है। इस मामले में हाई कोर्ट की एक जज गीता गोपी ने खुद को केस से अलग कर लिया था। अब इस मामले की सुनवाई जस्टिस हेमंत प्रच्छक की बेंच कर रही है। बता दें कि 20 अप्रैल को हुई सुनवाई में सूरत की कोर्ट ने मोदी सरनेम से जुड़ी टिप्पणी से जुड़े आपराधिक मानहानि के मामले में राहुल गांधी की सजा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। इसके बाद राहुल ने गुजरात हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। बीते 23 मार्च को सूरत की अदालत ने राहुल गांधी को धारा 500 के तहत दो साल की सजा सुनाई थी। हालाँकि कोर्ट ने उन्हें तुरंत जमानत भी दे दी थी। गुजरात हाई कोर्ट में राहुल के केस की सुनवाई जारी है। राहुल गांधी की तरफ से पेश वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा, हम फैसले पर रोक लगाने की मांग कर रहे हैं। यह कोई गंभीर अपराध नहीं है जिसे माफ नहीं किया जा सकता। हम दोष सिद्धि पर रोक लगाने की मांग कर रहे हैं। गैर पहचान वाले मामले में ऐसी शिकायत दर्ज नहीं की जा सकती है। उन्होंने नवजोत सिंह सिद्धू का उदाहरण देते हुए कहा कि घटना के समय अभियोजक वहां मौजूद नहीं था। सिंघवी ने यह भी दलील दी कि ऐसे मामलों में दोष सिद्ध होने पर सजा तीन से छह महीने की हो सकती है, लेकिन एक या दो साल की नहीं। पहले अपराध में दो साल की सजा नहीं हो सकती है। अगर सजा पर रोक नहीं लगाई गई तो याचिकाकर्ता का राजनीतिक करियर खत्म हो सकता है। अभिषेक मनु सिंघवी ने सूरत मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया गया पूर्णेश मोदी बयान भी पढ़ा और सवाल उठाते हुए कहा, नीरव मोदी, lalitmodi या विजय माल्या किसी जाति से नहीं आते हैं, तो शिकायतकर्ता की भावनाएं कैसे आहत हो गई। मोदी सरनेम कई जातियों में आता है। उपनाम मोदी कई जातियों और समुदायों में पाया जाता है। शिकायतकर्ता ने कैसे तय किया कि राहुल गांधी ने केवल उन्हीं के बारे में बात की है?
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।